Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ double colour की एक बहुत ही खूबसूरत design शेयर कर रही हूँ। ये फोर फंदों की design है, इसलिए इस design को डालने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में डालेंगे और टू फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे। यहाँ मैंने एटीन फंदे डाले हैं। ये design बैक साइड से शुरू होती है। चूँकि ये design बैक साइड से शुरू होती है, इसलिए इस फंदे डालने के बाद मैंने फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है उसको मैंने सीधे सीधे फंदों से बनाया है और फिर बैक साइड से design शुरू हुई है। इस design में एक कलर की टू रो ही बनाई जाती हैं। ये एट रो की design है। अब हम design बनाना शुरू कर रहे हैं। design की फर्स्ट रो जो कि बैक साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद जो फंदा है उस फंदे को एक बार सिलाई पे ऊन लपेट करके सीधा बुन लेंगे। फिर जो है हम तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, ये एक, दो और ये तीन। ये चार फंदे हो गए हमारे। एक फंदा हमने सिलाई पर ऊन लपेट करके बना लिया और तीन फंदे उल्टे बना लिए। फिर इसी तरह से हम बनाएंगे, एक बार सिलाई पर ऊन लपेट करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे और इसके बाद तीन फंदे हम उल्टे उल्टे बना लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। एक बार सिलाई पे ऊन लपेट करके एक उल्टा फंदा बनाना है और इसके बाद तीन फंदे हमें उल्टे बनाने हैं। ये हमारी design की फर्स्ट रो है और बैक साइड से है। ये हमारी design तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं और इसके बाद लास्ट में एक फंदा बचेगा। इस फंदे को हम उल्टा ही बिन लेंगे क्योंकि ये बैक साइड से है। अब हम design की सेकंड रो पे हैं जो कि राइट साइड से है। ऊन का कलर हम चेंज कर लेंगे, सेकंड कलर ले लेंगे। क्या करेंगे हम, पहला फंदा सीधा बुन लेंगे जिसको हम स्लिप करते हैं। चूँकि ऊन का कलर चेंज कर रहे हैं इसलिए इसको हम सीधा बुन लेंगे। इसके बाद तीन फंदे जो हमने उल्टे बुने थे उन तीनों फंदों को हम सीधा सीधा बुन लेंगे। जो फंदे हमने तीन उल्टे बुने थे उनको सीधा बुन लेंगे, ये इस तरह से सीधा बुन लेंगे। और इसके बाद जो फंदा हमने सिलाई पर ऊन लपेट के बनाया था उसको स्लिप कर लेंगे। फिर तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे और चौथा फंदा स्लिप कर लेंगे। तीन फंदे सीधे बुनेंगे और चौथा फंदा स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये तीन फंदे बुनेंगे सीधे और एक फंदा स्लिप करेंगे। पूरी रो इसी तरह से हमें बनानी है। design की थर्ड रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, चाहे तो हम इसे बुन भी सकते हैं, तो मैंने यहाँ इसे बुन लिया है। इसके बाद स्लिप किया हुआ फंदा हम स्लिप कर लेंगे और तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे।
ये तीन फंदे हम उल्टे बुन लेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। जो फंदा हमने स्लिप किया है उसको हमें स्लिप करना है और जो फंदे हमने उधर से सीधे बुने थे उन्हें इस साइड से उल्टा उल्टा बुनना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। तीन फंदे उल्टे बुनने हैं और एक फंदा स्लिप करना है। ये हमारी डिज़ाइन की थर्ड रो है। डिज़ाइन की फोर्थ रो पर हैं, उनका कलर हम चेंज कर लेंगे। जो हमारा फर्स्ट कलर है उससे बुनेंगे तो पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे, दूसरा फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे। अब हमें ये जो ये फंदा जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको इन दो फंदों के आगे लाना है, तो हम इस फंदे को पहले सीधा बुन लेंगे और इसके बाद इन दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। इस तरह से तीन फंदे से तीन फंदे भी हो जाएंगे हमारे और ये फंदा हमारा आगे हो जाएगा। अब इस दो फंदे के बाद एक फंदा सीधा हमें और बुनना है। क्यों बुनना है? क्योंकि हमें इन दो फंदों के आगे इसको लाना है और ये बीच में एक फंदा स्पेयर था इसलिए इसको हम सीधा बुन लेंगे। फिर इस, इस फंदे को हमें आगे लाना है दो फंदों के आगे, तो इस फंदे को सीधा बुन लेंगे और दो फंदे सीधे इसके बाद बुनेंगे। अब हमें फिर ये दो फंदों के आगे लाना है, ये फंदा हमारे पास बचता है तो इसको सीधा बुन लेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जो हम स्लिप किया हुआ फंदा बुनेंगे उसके बाद हमें तीन फंदे सीधे बुनने रहेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को जब हम बुनेंगे केबल की तरह, उसके बाद हमें तीन फंदे सीधे बुने बुनने रहेंगे। ये देखिए, ये हमने भी बुना है स्लिप वाला फंदा, उसके बाद तीन फंदे ये देखिए बुने हमने सीधे। उसी तरह से यहाँ पे भी हमने किया है, ये एक फंदा ये बना, इसके बाद तीन फंदे सीधे बुने। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये फंदा हमें पहले बिनना है और उसके बाद ये दोनों फंदे बिनने हैं जो आगे थे, और इसके बाद एक फंदा हमें और बिनना है। इस तरह से तीन फंदे बुनने हैं। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, इस तरह से बनानी। अब हम डिजाइन की फिफ्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। फिफ्थ रो हमें फर्स्ट रो की तरह ही बिनना है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे ये, इसके बाद पहला फंदा, इसके बाद वाला जो फंदा होगा उसको सिलाई पर एक बार ऊन लपेट करके उल्टा बिनेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बिनेंगे, चार फंदे हो गए, एक फंदा लपेट करके सिलाई पर लप, ऊन लपेट करके बनाया और तीन फंदे उल्टे बनाए, चार फंदे हो गए, चार फंदे की design है। फिर ऐसे ही करेंगे, एक फंदा सिलाई पर ऊन लपेट करके बनाएंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है जैसे कि हमने फर्स्ट रो बनाई थी। ये design की फिफ्थ रो है और बैक साइड से है।
पूरी रो इसी तरह से हमें बनानी है। डिजाइन की सिक्स रो पर हैं। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद उनका कलर चेंज करके हम तीन फंदे सीधे बुन लेंगे। ये एक, दो, तीन, जो फंदे हमने उल्टे बनाए थे उन तीनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। लपेटे हुए फंदे को खोल करके स्लिप कर लेंगे। फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे, फिर लपेटे हुए फंदे को खोल करके स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हम इसी तरह से बनानी है। तीन फंदे सीधे बुनने हैं और एक फंदा स्लिप करना है। तीन फंदे सीधे बुनने हैं और एक फंदा स्लिप करना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। की सेवेंथ रो पर हैं। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद ये स्लिप किया हुआ फंदा है, इसको भी स्लिप कर लेंगे और इसके बाद के फंदे को हम तीन फंदे उल्टे बिन लेंगे। फिर एक फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बिन लेंगे। ये रो हमें थर्ड रो की तरह ही बनानी है। एक फंदा स्लिप करना है और तीन फंदे उल्टे बिनने हैं। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। एक फंदा स्लिप करना है, तीन फंदे उल्टे बिनने हैं। ये लास्ट का फंदा भी हम उल्टा ही बिन लेंगे। लास्ट वाले फंदे में चूँकि केबल बनाना है, दूसरी तरफ उसको मोड़ना है, इसलिए इसको ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। इसको इस कलर से उल्टा नहीं बिनेंगे। अब हम डिजाइन की एट्थ रो पर हैं। जैसे पिछली बार हम करते थे कि इस फंदे को इन दो फंदों के आगे इस साइड में लाते थे, इस बार हमें इस फंदे को दूसरी साइड में ले जाना है, तो इन दो फंदों के आगे लाना है। इस फंदे को इस साइड में लाना है, इसलिए इस फंदे को हम नीचे गिरा करके अंगूठे के नीचे इस तरह से दबा देंगे और इसके बाद वाले दो फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। ये इसको इस तरह से दबा करके दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे, ये एक और ये दो। उसके बाद इस फंदे को पहले वाली सिलाई पे ले करके और तब इसको सीधा बुन लेंगे। इस तरह से ये केबल की तरह बन जाएगा। इस फंदे की जगह चेंज हो जाएगी, जगह चेंज हो जाएगी इसकी। अब फिर इस फंदे को हमें इन दो फंदों के बाद लाना है, तो इस फंदे को पहले हम बिन लेंगे और उसके बाद इस फंदे को, ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है, इसको हम इस तरह से उंगली में दबा लेंगे, अंगूठे के नीचे दबा लेंगे। दो फंदे पहले बिन लेंगे, ये एक सीधा और ये दूसरा सीधा। दो फंदों को बिनने के बाद इस फंदे को हम पहली सिलाई में कर लेंगे और इसके बाद इसको सीधा बुन लेंगे। ये इस तरह से ये केबल की ये जो केबल है इसकी दिशा चेंज हो जाएगी, दूसरी साइड में हो जाएगा। दूसरी तरफ इस बार इस साइड में है, दूसरी बार दूसरी साइड में ये हो जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस फंदे के बाद हमें तीन फंदे सीधे बुनने हैं, तो ये फंदा हमारा बुन गया है। इसके बाद एक फंदा हम पहले बुन लेंगे और उसके बाद ये जो स्लिप किया हुआ फंदा इसको फिर ऐसे ये नीचे अंगूठे के दबा करके इन दोनों फंदों को पहले सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमारे पास ये तीन फंदे, इसके बाद ये देखिए तीन फंदे हो गए हैं। फिर इसको हम पहली सिलाई में उठा करके और इसको सीधा बुन लेंगे। ये इस तरह से बन जाएगा। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। पहले एक फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर इस वाले फंदे को, स्लिप वाले फंदे को या अंगूठे के नीचे इस तरह से दबा करके दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। उसके बाद इस फंदे को इस तरह से उठा लेंगे और ये सीधा बुन लेंगे। पूरी रो हम इसी तरह से बनाने हैं। लास्ट के तीनों फंदे हम ऐसे ही सीधे सीधे बुन लेंगे। ये हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। एट रो हम बना लिए हैं और हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है और बनाने में इजी भी है। इसे beginners भी आसानी से बना सकते हैं और इसे आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे channel को subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सकें। अगर आपको मेरी ये design पसंद आ रही है, इस design को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ आप इसे like करें, comment करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें। Thanks.